हेलो दोस्तों, Tata STEEL के बारे में बात करेंगे। stock split होने वाला है, उसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं, लेकिन साथ साथ कंपनी के इंपॉर्टेंट फाइनेंशियल, स्टॉक प्राइस का फोरकास्ट, Mutual Funds की होल्डिंग, इन सब के बारे में डिस्कस करेंगे। और जब हम बिजनेस की बात कर रहे हैं तो क्या इंपॉर्टेंट फैक्टर्स इन्वेस्टर्स को ध्यान में रखने हैं, वीडियो में सबके बारे में बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले जुलाई 28 को दोस्तों आपको Tata STEEL का share price आपको बिल्कुल ऐसा लगेगा 90% गिर गया है, क्योंकि stock split होगा जुलाई 28 को, यह आपको ध्यान में रखना है। तो जो फेस वैल्यू 10 की है वो फेस वैल्यू 1 की हो जाएगी। जरा मैं यहां पर जस्ट एक, एक हाइपोथेटिकल एग्जांपल लेता हूं, मैं एज्यूम करता हूं, समझ लीजिए जुलाई 27 मतलब एक दिन पहले Tata STEEL का share price 950 में बंद हुआ, ठीक है, ये एजम्पशन है, मैं वीडियो तो बहुत पहले बना रहा हूं। तो जुलाई 28 को ये 95 रुपीस में ओपन होगा, क्योंकि ये स्प्लिट के कारण ये एडजस्टमेंट हुआ है, तो इसको आपको ध्यान में रखना है। और बहुत ही सिंपल में आपको कैलकुलेट करना है कि जो, जो भी प्राइस रहेगा 27 को, उसको आपको डिवाइड बाई 10 कर देना है, तो आपको जो भी 28 की मॉर्निंग को जो प्राइस मिलेगा वो आपको आइडिया आ जाएगा। तो ये एक बेसिक आइडिया है। अब शेयर्स पर क्या इंपैक्ट होगा, इन्वेस्टर्स के किस हिसाब से शेयर बढ़ेंगे, तो समझ लीजिए आपके पास Tata STEEL का एक शेयर है और हाइपोथेटिकली वो एक शेयर 950 में आपने खरीदा है, ठीक है, तो 950 की आपकी वैल्यू हुई, तो आपको 9 और शेयर मिलेंगे, तो टोटल आपके पास हो जाएंगे 10 शेयर। तो जो 10 शेयर हो जाएंगे, share price भी एडजस्ट हो जाएगा, तो 95, अ, जो है share price रहेगा 10 शेयर 950 रुपीज। तो ओवरऑल कोई इंपैक्ट ऐसा नहीं पड़ा है। ये जनरली stock split कंपनियां इसीलिए लाती है ताकि जो लिक्विडिटी है मार्केट में बढ़े, क्योंकि 900 हजार रुपए का share price किसी को भी महंगा लग सकता है, तो वो स्टॉक 90-100 में आ जाता है तो फिर थोड़ा सस्ता हो जाता है, लिक्विडिटी बढ़ सकती है, बहुत सारे जो इन्वेस्टर्स है यहां पर पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो ये सब कुछ ऑब्जेक्टिव रहते हैं और उसके साथ साथ और कोई फंडामेंटल में चेंजेस नहीं है, वो आपको इन्वेस्टर्स को ध्यान में रखना है। तो stock split के भी जो शेयर्स हैं उसी दिन क्रेडिट नहीं होंगे, कुछ 3-4 दिन के जो, अ, टाइम है उसके बाद ये, अ, आपके जो भी डीमैट अकाउंट है वहां दिखाएंगे, ठीक है ना। तो सिमिलरली जल्दी से मैं बता दूं, अगर share price 1000 रुपए में बंद होता है 27 तारीख को तो 100 में ओपन होगा, 900 में बंद होता है तो 90 रुपीज में ओपन होगा, और उस हिसाब से आपको जो नंबर ऑफ शेयर्स हैं वो भी मिल जाएंगे। जो मैंने आपको 10 का जो डिवाइड करने का फॉर्मूला बताया उसके हिसाब से आपका जो भी share price होगा वो उस हिसाब से एडजस्ट हो जाएगा। अब Tata STEEL में ये एक इवेंट नहीं है, दूसरी भी इवेंट है, उनके रिजल्ट्स भी आने वाले हैं जुलाई 25 को, जब क्वार्टर 1 के रिजल्ट्स आएंगे। अभी ये जब मैं वीडियो बना रहा हूं तो 934 के पास इसका share price है। तो मैं यहां पर यहां Tickertape में फोरकास्ट, फाइनेंशियल्स, फिर जो होल्डिंग है Mutual Funds, इन सब की मैं बारे में आपको मैं बात करूंगा। सबसे पहले मैं आपको जो फाइनेंशियल्स हैं जो Tata STEEL के, उसको मैं जल्दी से आपको बता दूं। तो देखिए सबसे इंपॉर्टेंट, जब, जब भी आप मेटल कंपनी को देख रहे हैं तो किस हिसाब से जो साइक्लिकल सेक्टर, साइक्लिकल जो चीजें हैं उसको ध्यान में रखना है। देखिए ये जो रेवेन्यू थे, आप फाइनेंशियल ईयर 19 में देखिए वन लाख फिफ्टी नाइन थाउजेंड करोड़ थे, फिर फाइनेंशियल ईयर 20 में one lakh fifty one thousand crore, मतलब रेवेन्यू आसपास ही है, लेकिन आप प्रॉफिट देखिए दस हजार करोड़ का प्रॉफिट था और फाइनेंशियल ईयर 20 में प्रॉफिट घटकर पंद्रह सौ छप्पन करोड़ हो गया। तो रेवेन्यू उतना ही है, प्रॉफिट क्यों अचानक से गिर गया? दूसरी चीज मजे की बात, अब फाइनेंशियल ईयर 22 में देखिए two lakh forty six thousand crore का रेवेन्यू है और प्रॉफिट्स यहां पर आप देख सकते हैं, आप यहां नेट इनकम, ठीक है, नेट इनकम यहां प्रॉफिट देखिए चालीस हजार करोड़। Tata STEEL का जो प्रॉफिट है वो टीसीएस जो कॉन्सिस्टेंटली टाटा ग्रुप को प्रॉफिट करके आ, दे रही है इतने सालों से, उससे भी ज्यादा Tata STEEL ने प्रॉफिट किया हुआ है। लेकिन दो साल पहले प्रॉफिट बिल्कुल Tata STEEL के लेवल का मतलब नाम मात्र का प्रॉफिट था 1556 करोड़। तो ये चीज इन्वेस्टर्स को ध्यान में रखनी है कि ये मेटल सेक्टर में सही एंट्री सही एग्जिट जो है वो बहुत जरूरी हो जाता है। अब देखिए यहां यहीं पर मैं Tickertape में सेम आपको मैं मार्जिन्स भी दिखाता हूं। देखिए फाइनेंशियल ईयर 19 में ये देखिए प्रॉफिट मार्जिन 6% थे, 6.4%। फिर फाइनेंशियल ईयर 20 हमने देखा प्रॉफिट ज्यादा नहीं हुए थे, कुछ पंद्रह सौ छप्पन करोड़ के आसपास हुआ था, 1% मार्जिन। और अभी देखिए 16% मार्जिन। तो ये ऐसा क्यों हुआ है, तो इसका भी मैं रीजन बताता हूं। खासकर कोविड के बाद हमने आपने देखा है कि किस हिसाब से कमोडिटी प्राइसेस बढ़े हैं और Tata STEEL नाम में ही कमोडिटी है, स्टील इंडस्ट्रीज को जरूरत है, तो जो स्टील है उसके भी प्राइसेस बढ़े थे, तो उनका फायदा Tata STEEL को मिला। और यहां Tata STEEL की बात कर रहे हैं तो देखिए 30 एनालिस्ट में से 67% एनालिस्ट, मतलब, मतलब दो तिहाई एनालिस्ट एटलीस्ट अभी जो है वो बाई की सलाह दे रहे हैं। और जो, जो उन्होंने फोरकास्ट किया है बेस्ड ऑन जो हिस्टोरिकल डेटा है उसके हिसाब से जो उन्होंने प्राइस फोरकास्ट किया हुआ है ये एक साल का, तो देखिए तो यहां पर अभी तो नौ सौ अट्ठाईस तीस के पास शेयर प्राइस चल रहा है, तो खराब में खराब 844 तक ये जा सकता है फोरकास्ट के हिसाब से, जो उनके इंटरनल मॉडल और जिसके हिसाब से उन्होंने बनाया है। 1397 का मीडियम प्राइस का फोरकास्ट है और सब कुछ बढ़िया रहा तो 1940 तक भी शेयर प्राइस जा सकता है। ये आप Tickertape में देख सकते हैं। तो मैंने लिंक भी दी हुई है डिस्क्रिप्शन में, आप इस जो Tickertape का जो ऐप है इसको आप डाउनलोड भी कर सकते हैं दोस्तों। फिर अर्निंग पर शेयर, अभी हमने देखा अर्निंग्स बहुत ज्यादा बढ़ गई थी, तो ईपीएस 331 है, मतलब जो प्राइस डिवाइड बाय अर्निंग अब जब करेंगे, ठीक है, तो प्राइस कुछ 930 है, डिवाइड बाय 331 कर दीजिए तो पी रेशियो कुछ 2.8 के आसपास आएगा, ठीक है ना। तो ऐसे करके पी रेशियो आप निकाल देंगे। तो बहुत सारे इन्वेस्टर ऐसा सोचते हैं तीन से कम में पीई में मिल रहा है हम खरीद लें, लेकिन अगले साल ये और कम हो सकता है, ठीक है ना। तो ये 191 मीडियन तक जा सकता है, मतलब सोचिए 331 का पीई से, पी नहीं ईपीएस से 191 चला जाएगा, तो आपको जो प्राइस है उस हिसाब से पी रेशियो भी चेंज हो जाएगा। तो अगले साल जो प्रॉफिट्स है कम होने की उम्मीद है, क्योंकि अब ऑलरेडी हम देख रहे हैं कि स्टील के जो प्राइसेस है ऑलरेडी कूल डाउन होना शुरू हो गए थे। इसीलिए मैं बार-बार कहता हूं कि जब भी स्टील सेक्टर में इन्वेस्ट करें तो वो साइकिल को ध्यान में रखें, जब कोई नहीं छू रहा होता है उस समय में इंटरेस्ट होता है। अभी Tata STEEL में सबको इंटरेस्ट है क्योंकि सबको यहां पर आ, मतलब उन्होंने अच्छा खासा प्रॉफिट देखा हुआ है। अब हमको एक हेल्प कर सकती है खरीदना नहीं खरीदना एक डिसीजन लेने में कि जो बड़े इन्वेस्टर्स हैं वो अभी क्या कर रहे हैं Tata STEEL में, जो Mutual Funds हैं, जो एफ आई आईज हैं, उनके द्वारा क्या एक्शन हो रहा है। तो जल्दी से मैं यहां देख लेता हूं। जैसे एफ, एफ आई आईज है, फॉरेन इंस्टीट्यूशन, जून तक का डेटा आ गया है जो कि बहुत अच्छी बात है। तो अब देखिए 22.87 से उन्होंने थोड़ा सा बेचा है, 21.95 कर दिया है, ठीक है। फिर जो डोमेस्टिक जो Mutual Funds हैं उन्होंने क्या एक्शन किया है आप देखिए, बिल्कुल वो धीरे-धीरे बेच रहे हैं। देखिए पिछले साल अगस्त में 11.13 था, फिर मार्च में 10.08 था और इस बार देखिए 9.21 है। तो कहीं ना कहीं उन्होंने भी प्रॉफिट बुकिंग की है या फिर जो है अभी थोड़ा बहुत बेचा है। फिर अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन मतलब जो इंश्योरेंस कंपनीज होती हैं तो वो लोग के बारे में, तो वो लोग ने अचानक से खरीदा था लेकिन इस क्वार्टर में बेचा हुआ है। तो हमको एक चीज समझ में आ रही है ओवरऑल अगर आप देखेंगे कि जो Tata STEEL है यहां पर जो इन्वेस्टर्स हैं उन्होंने इस क्वार्टर में बेचा है, लेकिन खरीद कौन रहे हैं? रिटेल इन्वेस्टर्स, 22.8 से 25.12। तो ये चीज बहुत थोड़ा ध्यान में रखने जैसी है। अगर आपके पोर्टफोलियो में भी है तो भी एसेट एलोकेशन का, जिसके बारे में हम बात हमेशा करते रहते हैं, हम रिस्पॉन्सिबल इन्वेस्टिंग की हमेशा अर्ली फाइनेंशियल AZadi में बात करते रहते हैं, तो इसको आपको ध्यान में रखना है। थोड़ा थोड़ा ट्रिम कर रहे हैं। कंपनी बहुत अच्छी है, Tata STEEL है, स्टील की जरूरत, इंडिया ग्रो करेगा तो स्टील की जरूरत है ही। अभी आपको रोड, आपको बड़े ब्रिज बनाने हो या इंफ्रास्ट्रक्चर का एक बड़ा एक कारखाना बनाना हो, कुछ भी बनाना हो, स्टील की जरूरत है। लेकिन सही एंट्री भी जरूरत होती है, खासकर जो मेटल सेक्टर, साइक्लिकल जो सेक्टर्स है वहां पर, जो शायद अभी थोड़ा सा ऐसा लग नहीं रहा है। दूसरी चीज, स्टील के प्राइसेस पर तो मैंने बताया बहुत हद तक डिपेंडेंट है और अब स्टील के प्राइस नीचे जा रहे हैं, तो इसको एज एन इन्वेस्टर आपको ध्यान में रखना है। अब दूसरा जो ट्रिगर, जो पॉजिटिव ट्रिगर हो सकता है वो हो सकता है क्योंकि मई महीने में गवर्नमेंट ने एक्सपोर्ट ड्यूटी लगा दी थी। आपको याद होगा एकदम शेयर प्राइस 8-9% गिर गया था कुछ 20, 21, 22, 23 में उस समय में, तो उन्होंने लगा दी थी ड्यूटी। तो अभी वो ड्यूटी को अगर गवर्नमेंट हटा देती है तो वो एक पॉजिटिव सेंटिमेंट बन सकता है। अगर स्टील को अगर नेगेटिव है तो फायदा किसको है? ऑटोमोबाइल, रियल एस्टेट, कंस्ट्रक्शन, इन सबको फायदा है। दूसरी जो फायदा है Tata STEEL का, उनका डेट रिडक्शन हुआ है 32%, 0.98 से 0.52 हो गया है उनका जो डेट टू इक्विटी रेशियो। दूसरा, स्टील का जो सेक्टर है बहुत हद तक चाइना पर भी डिपेंडेंट होता है। चाइना में अगर स्लो डाउन है तो ओवरऑल वर्ल्ड लेवल में भी स्टील के प्राइस इफेक्ट करते हैं। तो ये सब चीजों को भी आपको ध्यान में रखना है। तो जब भी आप Tata Steel में इंटर करें तो ये ऐसा स्टॉक नहीं होता जो आपने सिर्फ होल्ड कर दिया और होल्ड करके आप पांच छह साल बैठे रहे। आपने अगर 2012 में देखा होगा, 2018 से 12 से 18 बहुत मूवमेंट नहीं हुई होगी, ठीक है ना। ये तो खासकर कोविड के बाद से अक्टूबर 2020 से मैंने देखा है शेयर प्राइस अचानक से बढ़ना शुरू हुआ है। तो उसको ध्यान में रखना है। जो फिलहाल अभी ऐसा लग नहीं रहा है वो पॉजिटिव क्यूज की अभी स्टील के सेक्टर जो प्राइसेस हैं वो बढ़ेंगे, अभी तो थोड़ा नीचे आना शुरू हो गया है। तो इन सब रिस्क को भी ध्यान में रखें, लेकिन अपॉर्चुनिटीज को भी ध्यान में रखें। बाकी लेटेस्ट में अभी स्प्लिट होने वाला है, स्प्लिट पर मैंने इंफॉर्मेशन दी है, मुझे उम्मीद है आपको वैल्यू मिली होगी। तो दो डेट इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, जुलाई 25 जिस दिन रिजल्ट्स आएंगे और जुलाई 28 दोस्तों जिस दिन जो है स्प्लिट होने वाला है। धन्यवाद आपके समय के लिए, मुझे उम्मीद है आपको वैल्यू मिली होगी। Thank you दोस्तों।